Hello friends, once again welcome back to my YouTube channel study with team Banaras में। तो जैसा कि दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं 21 दिसंबर 2021 के हिंदी सेक्शन के क्वेश्चन। तो आप लोग भी इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इसमें देखिए हम लोग जो लैंग्वेज फर्स्ट है हिंदी सेक्शन का, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके CTET एग्जाम में, उन सभी क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। तो पहले देखिए यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है, यहाँ निर्देश लिखा हुआ है कि नीचे दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्न के सही उत्तर उपयुक्त वाले विकल्प चुनिए। तो देखिए पहले पैराग्राफ पढ़ने से अच्छा है पहले क्वेश्चंस देख लिया जाए कि कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं पैराग्राफ से रिलेटेड। ओके, तो चलिए क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पढ़ने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है। ओके, और नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि चित्रात्मक पुस्तक बच्चों को डैश प्रदान नहीं करती, बच्चे की सृजनात्मकता में बाधक है। और अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे है कि जब बच्चे चित्रों की देख कर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं तो इसका अर्थ है कि बच्चे, तो अभी देखिए ये पैराग्राफ से ही क्वेश्चंस लिए गए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है कि चित्रों व चित्रों पर बातचीत महत्वपूर्ण है क्योंकि। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे कि अवधारणाओं के बनने के संदर्भ में महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए शारीरिक में प्रत्यय है। तो देखिए यहाँ तो यह पैराग्राफ से रिलेटेड नहीं है, तो शारीरिक में देखिए जो प्रत्यय लगा रहता है वो एक प्रत्यय लगा रहता है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो 97 का है वो थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ओके, तो देखिए अब नेक्स्ट यहाँ पे पूछा है 98 का कि चित्रात्मक किताबें में चित्रात्मक शब्द है। ओके, तो देखिए जो चित्रात्मक किताबें हैं तो चित्रात्मक शब्द क्या है, तो यह देखिए किताब जो है इसकी विशेषता बता रहा है कि उसमें जो चित्र दिए हैं तो उसकी विशेषता बता रहे हैं। तो यहाँ पे जो सेकंड वाला ऑप्शन है यह बिल्कुल राइट हो जाएगा, विशेषण। ओके, और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए 99 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में से कारक चिन्ह नहीं है। तो देखिए कारक चिन्ह आप लोगों ने पढ़ा होगा कि का होते हैं, के होते हैं, की होते हैं, लेकिन कभी भी ये वाला की नहीं होता। तो इस तरीके से यहाँ पे जो थर्ड वाला है यह बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, तो चलिए अब देखते हैं पैराग्राफ जो दिया गया है उसको देखेंगे। पैराग्राफ में कह रहा है कि चित्रों की भाषा ऐसी स्वच्छंदता उन्मुक्तता प्रदान करती है कि पढ़ने वाला अपने कथ्य को स्वयं गढ़ता है। ओके, जहाँ बंधन न हो वहीं स्वच्छंदता और सृजनात्मक अपना साम्राज्य स्थापित करते हैं। इसलिए चित्रात्मक किताबें बच्चों के लिए हमेशा आकर्षण का केंद्र रही है। आगे कह रहा है कि आंगनबाड़ी के बच्चों के साथ यह अनुभव भी रहा है कि रंगीन चित्रात्मक किताबों को देखते ही बच्चों के भीतर उसे छूने, पकड़ने और उसके भीतर की दुनिया में झांकने के लिए पन्ने दर पन्ने पलटने की उत्कृष्ट इच्छा बच्चों के बच्चों के सक्रिय बना देती है। तो देखिए सक्रिय बना देती है। फिर कह रहा है कि पढ़ना शुरू करने की प्रक्रिया का पहला सोपान यह है कि हमें किताबों के प्रति आकर्षण महसूस करें और उन्हें खोल कर देखने की तीव्र इच्छा भी हो। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन आप लोगों का मिल गया होगा, उसमें पूछा है कि पढ़ना शुरू करने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान यही है कि हम किताबों के प्रति आकर्षण महसूस करें। आगे हम देखेंगे क्वेश्चंस को भी। क्या आगे करा है कि उन्हें खोलकर देखने की तीव्र इच्छा भी हो। एक बार किताबें खुलते ही उसमें मौजूद अवधारणाओं का संसार भी धीरे धीरे खुलने लगता है। दरअसल बच्चों की प्रतिक्रिया ही इन अवधारणाओं के बनने का प्रमाण है। अधूरी अथवा गलत अवधारणाएं भी चित्रों और चित्रों पर बातचीत करने के माध्यम से संशोधित परिवर्तित होती चली जाती है। एक बात और जो इन अवधारणाओं के संदर्भ में महत्वपूर्ण है वह है संदर्भ युक्त परिवेश और अवधारणाओं का बनना। रहा पैराग्राफ, अब इस पे बेस क्वेश्चंस देखेंगे। तो देखिए 91 नंबर का देखिए क्वेश्चन करा है कि पढ़ने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है। तो पहले ही बताए हैं, तो उसमें क्या था कि जब हम लोग पैराग्राफ पढ़े थे तो उसमें लिखा था कि पुस्तकों के प्रति आकर्षण, तो यहाँ पर थर्ड वाला पॉइंट बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 92 नंबर का देखिए क्वेश्चन है, कह रहा है कि चित्रात्मक पुस्तकें बच्चों को डैश प्रदान नहीं करती। तो क्या नहीं प्रदान करती? उसमें देखिए लिखा था कि उन्मुक्तता भी प्रदान करती है, सृजनात्मकता भी प्रदान करती है और स्वच्छंदता भी प्रदान करती है, लेकिन जो सीमितता है यह प्रदान नहीं करती। तो यहाँ पे फोर्थ वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 93 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि बच्चे की सृजनात्मकता में बाधक है। तो क्या चीज बाधक है? रंगीन पुस्तकें, उन्मुक्तता, बंधा बंधाया कथ्य या कल्पनाशीलता। तो देखिए रंगीन पुस्तकें बच्चों की सृजनात्मकता में बाधक तो नहीं होती और ना ही उन्मुक्तता होती है और ना ही कल्पनाशीलता, लेकिन बंधा बंधाया कथ्य जो रहता है यह बाधक होती है। तो यहाँ पर थर्ड वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। 94 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो देखिए 94 नंबर का क्वेश्चन करा है कि जब बच्चे चित्रों को देखकर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं तो इसका अर्थ है कि बच्चे क्या कर रहे हैं? अवधारणाएं बना रहे हैं, रटे रटाए उत्तर दे रहे हैं, पूछे गए प्रश्नों को उत्तर दे रहे हैं कि परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए जो बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं? अवधारणाएं बना रहे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला पॉइंट राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 95 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि चित्रों व चित्रों पर बातचीत महत्वपूर्ण है क्योंकि।
क्यों महत्वपूर्ण है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कि अधूरी और गलत अवधारणाएं संशोधित हो जाती हैं। तो यहाँ पर यह वाला पॉइंट बिल्कुल राइट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 96 नंबर का क्वेश्चन करा है कि अवधारणाओं के बनने के संदर्भ में महत्वपूर्ण है। क्या चीज महत्वपूर्ण है? निराधार कल्पना के संदर्भयुक्त परिवेश, के शिक्षण निर्देश, विद्यालयी ढांचा। तो देखिए हम लोग लास्ट में ये पॉइंट पढ़े थे कि जो अवधारणाओं के बनने के संदर्भ में महत्वपूर्ण क्या है, संदर्भयुक्त परिवेश है। तो यहाँ पे सेकंड वाला आंसर राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 97 नंबर का क्वेश्चन तो कर लिए थे और 98 का भी हो गया था, 99 भी हो गया था। तो इस तरीके से पैराग्राफ का क्वेश्चंस तो हो गए हैं। तो देखिए अब यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ है, कह रहा है कि निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। तो यहाँ पे देखिए पद्य में कह रहा है कि नन्हा सा बच्चा बड़ा सा बस्ता लादे जाता पीठ पर, हाथ में बोतल, आंखों पर चश्मा, स्कूल से ट्यूशन, ट्यूशन से घर, होमवर्क करते रात भर, सपने में मम्मी की डांट, मैडम के छीछे, सहपाठी चिढ़ाते हंसते ही ही, न ठीक से खाना, न ठीक से सोना, न नानी के घर जाना, छुट्टियों में न मौज मस्ती, न त्योहारों में उधम मचाना, बारहों महीने एक ही रट, प्रथम हमको आना है। प्रगति नाम का दानव लील गया है बचपन को, जो ब्लड प्रेशर हुआ करता था वृद्धों को, अब होने लगा है नन्हों को। लोगों अब तो संभल भी जाओ, बच्चों को बच्चा रहने दो, रेस का घोड़ा मत बनने दो। तो देखिए यह रहा काव्यांश। अब इस पे बेस हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे। तो देखिए 100 नंबर से क्वेश्चन है। क्वेश्चन कर रहा है कि बचपन को किसने समाप्त कर दिया। तो अभी देखिए पैराग्राफ में पढ़े हैं कि कौन समाप्त कर दिया है, तो वह कर दिया है प्रगति की अपेक्षा। देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाला तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 101 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि कविता में बच्चा व्यस्त रहता है, किस चीज में व्यस्त रहता है? तो पढ़ने लिखने में, क्योंकि उन लोगों को प्रथम आना है। छोटे बच्चे को प्रथम आने के लिए पढ़ने लिखने में इतनी ज़्यादा व्यस्तता है कि वह न तो खेलते हैं, न कूदते हैं, न कहीं जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे जो सेकंड वाला है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 102 नंबर का क्वेश्चन करा है कि कविता में बच्चों में भी ब्लड प्रेशर होने की बात कही गई है, उसका प्रमुख कारण क्या है? तो देखिए क्या प्रमुख कारण था, प्रगति की अपेक्षा। तो मतलब कि प्रथम आने का जो तनाव था वह इसमें कहा गया था। तो यहाँ पे फोर्थ वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ 103 नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है कि दी गई कविता में किस बात पर बल दिया गया है।
तो देखिए जो बल दिया गया है वह दिया गया है कि बच्चों का बचपन न छीनने पर, तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। यहाँ पे बच्चों को रेस का घोड़ा बनाने पर बल नहीं दिया है, न तो कक्षा में प्रथम आने पर और ना ही बच्चों को पढ़ाने लिखाने पर। तो सबसे ज़्यादा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड का। ओके, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि रात भर में कौन सा क्रिया विशेषण शब्द है। कि जो रात भर है तो रात भर में क्रिया विशेषण है कालवाचक, तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 105 नंबर का क्वेश्चन है, प्रगति में उपसर्ग व मूल शब्द है। तो इसमें देखिए प्रगति में जो उपसर्ग व मूल शब्द है वह है ऑप्शन नंबर फर्स्ट का प्र प्लस गति, तो यहाँ पे यह बिल्कुल राइट है। चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक स्तर पर चयनित बाल साहित्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु है। क्या चीज महत्वपूर्ण है कि बाल साहित्य में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? तो देखिए रंगीन चित्र तो सभी किताबों में दिया रहता है, छोटे बच्चों के किताबों में देखेंगे तो रंगीन चित्र दिया रहता है, तो यह इतना महत्वपूर्ण नहीं है। संक्षिप्तता तो रहता ही है क्योंकि छोटे बच्चों का किताब देखेंगे उन्हें शॉर्ट चीज़ें में समझाया जाता है। केवल चित्रात्मकता तो देखिए जहाँ पे केवल शब्द आएगा वो तो 100% ही गलत है। तो बचा ऑप्शन नंबर 2 कि सार्थक पुनरावृत्ति। तो बाल साहित्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो वह है सार्थक पुनरावृत्ति है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 107 नंबर का देखिए क्वेश्चन है, करा है कि भाषा एक डैश है। तो भाषा क्या है? तो भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 राइट हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 108 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन करा है कि कक्षा 3 की हिंदी भाषा के पाठ्य पुस्तक में दिया गया अभ्यास औजारों के नाम खोज कर लिखना उदाहरण है। किस चीज़ का उदाहरण है? तो देखिए बच्चों को सर्वज्ञ बनाने का। तो देखिए कोई भी बच्चा है वो इतना जल्दी बुद्धिमान नहीं हो जाएगा कि उसे हर चीज़ आएगा, हर चीज़ के बारे में नॉलेज रहेगा। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाला तो वैसे ही गलत हो गया। अब देखिए यहाँ पे करा है कि अन्य व्यवसायों से परिचित कराने का। तो देखिए छोटे बच्चों को अन्य व्यवसायों से परिचित कराने का कोई भी मतलब नहीं है, तो यहाँ पे सेकंड वाला भी गलत हो जाएगा। और फोर्थ वाला देखिए करा है कि विषयों की शब्दावली से अनिवार्य परिचय का। तो देखिए जब औजारों दिया हुआ शब्द है तो यहाँ पे इसका तो कोई भी मतलब नहीं है। बचा ऑप्शन नंबर थर्ड का कि संपूर्ण पाठ्यचर्या में भाषा का। ओके, तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है 109 नंबर का देखिए क्वेश्चन है, कह रहा है कि मुझे बैंगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता, वाक्य में रेखांकित शब्द का मतलब बताओ, यह प्रश्न है। तो देखिए फर्स्ट करा है कि बहुत कठिन है, नहीं पूछना चाहिए, बहुत सरल है, पूछना चाहिए, पूछा जाना चाहिए। तो देखिए ये दोनों ही यहाँ पे गलत है, इसका कोई भी मतलब नहीं है। तो और देखिए नेक्स्ट करा है कि संदर्भ में शब्दावली का उदाहरण है, तो देखिए यह पॉइंट बिल्कुल सही करा है। और फोर्थ देखिए करा है कि बच्चों के भाषा ज्ञान को महत्व देता है। तो देखिए सबसे ज़्यादा अगर कोई भी राइट बैठता है तो वह है ऑप्शन नंबर थर्ड का कि संदर्भ में शब्दावली का उदाहरण है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 110 नंबर का क्वेश्चन है, करा है कि हमारे देश की डैश विविधता हमारा एक भाषाई डैश है। क्या है? साहित्यिक चुनौती। तो देखिए साहित्यिक तो है लेकिन चुनौती हम लोग नहीं कह सकते हैं कि जो हमारी एक भाषा ही है वो चुनौती है। तो यहाँ पे देखिए यह फर्स्ट वाला तो बिल्कुल गलत है। सेकंड देखिए कह रहा है कि हमारे देश की भाषिक विविधता हमारी एक भाषाई संबल है। तो देखिए संबल का मतलब होता है सपोर्ट या सहारा देना। तो इस तरीके से यहाँ पे जो सेकंड है वो बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 111 नंबर का कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम डैश ही होना चाहिए। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम तो मातृभाषा ही होना चाहिए, क्योंकि कोई भी छोटा बच्चा है तो उसे ना तो जल्दी इंग्लिश आती है और ना ही हिंदी, मतलब कि अगर कोई अनदर जगह का बच्चा है तो उसे अपने ही जगह का भाषा समझ में आएगा। तो देखिए अगर उसको मातृभाषा में पढ़ाया जाए तो वो सबसे जल्दी सीखेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 112 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन करा है कि विभिन्न प्रकार के शिक्षण सामग्री भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को डैश बनाती है। क्या बनाती है? सरल, रोचक, समावेशी, जटिल। पहले तो देखिए जटिल तो बनाएगा है नहीं, और सरल रोचक तो ठीक है, लेकिन अगर सबसे ज़्यादा अगर बेस्ट की बात करें तो ऑप्शन नंबर थर्ड का हो जाएगा समावेशी। क्यों? क्योंकि देखिए समावेशी में क्या होता है कि सभी तरीके के बच्चों को सिखाया जा सकता है। लेकिन अगर सरल की बात करें तो देखिए अगर कोई अंधा बच्चा है तो उसे सरल माध्यम से नहीं पढ़ाया जाता, उनको किन तरीकों से पढ़ा सकते हैं तो वो देखिए सब समावेशी में आएगा। तो समावेशी में हर तरीके के बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो यहाँ पे अगर बेस्ट की बात करें तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि किस विद्या में मौखिक अभिव्यक्ति के विकास की सर्वाधिक गुंजाइश है। फर्स्ट यहाँ पे करा जीवनी, सेकंड करा आत्मकथा, थर्ड करा डायरी और फोर्थ करा है एकांकी। तो देखिए यह तीनों जो है जीवनी, आत्मकथा, डायरी, तो यह लिखित अभिव्यक्ति है, लेकिन यहाँ पे मौखिक अभिव्यक्ति की बात कर रहा है तो एकांकी हो जाएगा, मतलब कि नाटक। नाटक जो देखिए ड्रामा रहता है वो एक मौखिक अभिव्यक्ति है। तो यहाँ पे फोर्थ वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट।
अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 140 नंबर का। तो देखिए क्वेश्चन कर रहा है कि प्राथमिक स्तर के बच्चों में डैश और डैश के माध्यम में से लेखन कौशल का विकास किया जा सकता है। किस माध्यम से किया जा सकता है? तो देखिए अगर किया जा सकता है तो वो किया जा सकता है रेखांकन और चित्रांकन के माध्यम से। तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 150 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि तुम्हारी परिचित नदी के किनारे क्या क्या होता है, सवाल बच्चों को डैश का अवसर देती है। क्या देती है कि अपनी नदियों की जानकारी देने, तो देखिए इसका कोई भी मतलब नहीं है। अपने अनुभवों को साझा करने, तो देखिए अगर जहाँ पे भी अनुभव आता है वो पॉजिटिव की बात करता है। जब हम बच्चों से पूछते हैं कि तुम अपनी परिचित नदी के बारे में बताओ, तो वो अपना अनुभव बताएंगे कि नदी के किनारे क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे कैसे बसे हैं, तो वो सारी चीज़ें देखकर बता सकते हैं। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 160 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि भाषा अर्जन क्षमता डैश से संबंधित है। तो देखिए जो भाषा अर्जन है वो चॉम्स्की से रिलेटेड है, तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है 170 नंबर का क्वेश्चन है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि मोना दूसरी कक्षा में पढ़ती है, वह पढ़ते समय अटकती है, संभव वह डैश से ग्रस्त है। फर्स्ट यहाँ पे करा है डिस्ग्राफिया, तो देखिए जो डिस्ग्राफिया है वो लिखने से संबंधित है, यहाँ पे तो फर्स्ट गलत हो जाएगा। और थर्ड यहाँ पे करा है डिस्कैलकुलिया, तो डिस्कैलकुलिया गणित से होता है और एफेजिया तो होगा नहीं। और यहाँ पे पढ़ने में अटकती है तो यहाँ पे सेकंड वाला राइट हो जाएगा डिसलेक्सिया। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे देखिए 180 नंबर का देखिए क्वेश्चन है, करा है कि सुनी और पढ़ी कहानियों के आधार पर बच्चों के साथ कौन सी भाषाई गतिविधि सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो देखिए यहाँ पे अगर बात करें सर्वाधिक महत्वपूर्ण है तो वह है कहानी पर प्रश्न निर्माण करना, तो सबसे ज़्यादा पॉजिटिव यही आंसर है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब यहाँ पे देखिए 190 नंबर का देखिए क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखिए कर रहा है कि प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा अगर कोई भी चीज़ को महत्वपूर्ण माना जाता है तो वह है मौखिक अभिव्यक्ति को। जब हम लोग कम्युनिकेशन कह सकते हैं, जब हम लोग बोलचाल में अगर अच्छे रहते हैं तो सबसे ज़्यादा हम किसी भी चीज़ को सीख सकते हैं। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि कविता के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है भावपूर्ण पठन, व्याख्या, अलंकार, छंद। तो देखिए भावपूर्ण पठन सबसे ज़्यादा कविता के संदर्भ में महत्वपूर्ण होती है। ओके, तो इस तरीके से आज के वीडियो पूरा कंप्लीट हुआ। कैसा लगा आपको आज का वीडियो? वीडियो अच्छा लगता है तो study with team Banaras channel को सब्सक्राइब जरूर करें।